हम मॉड्यूल नंबर सेवन में किया है, हमने डायरेक्शन डेरिवेटिव फाइंड किया है, ठीक है। ये डायरेक्शन डेरिवेटिव फाइंड किया था हमने कल। मॉड्यूल नंबर एट में भी ऐसे क्वेश्चन ऐसे रिलेटेड, उसमें डायरेक्शन डेरिवेटिव फाइंड करना है। और हमने एक रिजल्ट कंक्लूजन निकाला था कि since the obtained directional derivative positive thus the scalar function phi is increase in the direction, ठीक है। अगर देखें डायरेक्शनल डेरिवेटिव नेगेटिव है सपोज, हमने इसको डिस्कस नहीं किया, तो हमें स्केलर फंक्शन इंक्रीज करेगा लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन में करेगा। बस ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। मॉड्यूल नंबर एट मैं नहीं करवा रहा क्योंकि सेम क्वेश्चन है उसमें भी मॉड्यूल नंबर सेवन में। तो अब थोड़ी इसमें चेंजिंग है, थोड़ा सा नए से क्वेश्चन आ रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता ये थोड़े लेंथी क्वेश्चन इसमें होंगे, अभी वो सिर्फ बेसिक्स ही बता रहे हैं। सो टॉपिक नाइन math 622। अब क्वेश्चन हमारे पास, in what direction from the point direction derivative phi x square y z maximum, what is the magnitude of maximum. इस क्वेश्चन में टू पॉइंट है। पहले हमने फाइंड करना है कि इस पॉइंट से किस पर्टिकुलर डायरेक्शन में डायरेक्शनल डेरिवेटिव फाई का मैक्सिमम है, इस पॉइंट से किस पर्टिकुलर डायरेक्शन में फाई का डायरेक्शन डेरिवेटिव मैक्सिमम है, और सेकंड में हमने मैग्नीट्यूड फाइंड करना है उस मैक्सिमम का। अब हम फर्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। फर्स्ट पार्ट करने से पहले मैं बता दूं, हम पीछे थ्योरम हैंड आउट्स में है, लेक्चर्स में भी उन्होंने बताया कि डायरेक्शन डेरिवेटिव मैक्सिमम तब होगा जब वो लिया जाएगा ग्रेडियंट की डायरेक्शन में, मतलब direction derivative will be maximum when it is taken in the direction of del phi, ठीक है। जब वो ग्रेडियंट की डायरेक्शन में लिया जाएगा तो वो मैक्सिमम होगा, ठीक है। सो, हम अब देखते हैं first of all calculate gradient phi, ठीक है। ग्रेडियंट यहाँ पे डेल, ठीक है, डेल के इक्वल है, डेल फाई हमने निकाल लिया। Partial to partial x i plus partial to partial y j plus partial to partial z k, ठीक है, आई जे के यूनिट वेक्टर है। अब उस पॉइंट पे इस इक्वेशन को रख दिया, ठीक है, हमारा minus four i minus four j plus twelve के आ गया, ठीक है। अब यहाँ तक कंप्लीट हो गया। मैं दोबारा बता दूँ, डायरेक्शन डेरिवेटिव मैक्सिमम तब होगा जब वो डायरेक्शन में लिया जाएगा, डेल फाई की डायरेक्शन में लिया जाएगा, ठीक है। वो कहता है as we have already learn the direction of del phi and maximum magnitude, ठीक है। हमने लर्न कर लिया कि डायरेक्शन इसकी क्या है, बता दिया है कि मैक्सिमम कब होगा, डायरेक्शन डेरिवेटिव मैक्सिमम तब होगा जब वो डायरेक्शन में ले जाएगा डेल फाई के, ठीक है। कहता है इसी रिजल्ट को यूज़ करते हुए डायरेक्शन डेरिवेटिव मैक्सिमम होगा in the direction of del phi, ठीक है, वही बात उसने लिख दिया। अब मैग्नीट्यूड लेना है, सिंपल है, ठीक है। पीछे जो वैल्यूज़ निकली है हमारे पास minus four i minus four j plus twelve के, उसका स्क्वायर रूट ले लिया और वन सेवेंटी सिक्स को हम लिख सकते हैं सिक्सटीन मल्टीपल इलेवन फोर बाहर आ गया, ये आंसर है। बस इसमें जस्ट एक बात आप लोगों ने याद रखनी है, आप लोग खुद भी कर लोगे, देखने की जरूरत भी नहीं इस क्वेश्चन को। सो डायरेक्शन डेरिवेटिव मैक्सिमम तब होगा जब वो लिया जाएगा direction in the direction of del phi. आखिर में इसका मैग्नीट्यूड ले लिया। याद रखें हमने इसमें डायरेक्शनल डेरिवेटिव वाला प्रोसीजर नहीं किया जो पिछले क्वेश्चन में हम कर रहे थे ना डायरेक्शन डेरिवेटिव फाइंड, वो डायरेक्शन डेरिवेटिव फाइंड हमने नहीं किया। हमने बताया कि डायरेक्शन डेरिवेटिव कौन सी पार्टिकुलर डायरेक्शन में होगा, पॉइंट से, पॉइंट्स गिवन है। मैं क्वेश्चन दोबारा एक दफ़ा आप लोगों को बता दूं और पीछे वाला क्वेश्चन भी मैं आप लोगों को दिखा दूं। In what direction from the point is the direction derivative, कहता है इस फाई फंक्शन का डायरेक्शन डेरिवेटिव इन पॉइंट से कौन सी डायरेक्शन में, पार्टिकुलर डायरेक्शन में मैक्सिमम होगा। पीछे हमने सिर्फ जस्ट डायरेक्शन डेरिवेटिव फाइंड करना है, ठीक है। तो इसलिए हमने यहाँ पे gradient phi point five phi find किया है जी। मतलब मैं ये बता रहा था कि हमने इसमें फाइंड करना है कि इस पॉइंट से किस पार्टिकुलर डायरेक्शन में डायरेक्शनल डेरिवेटिव फाई का मैक्सिमम है। पिछले क्वेश्चन में हम जस्ट डायरेक्शनल डेरिवेटिव फाइंड करते हैं, इसमें हमने डायरेक्शन फाइंड करनी है। सो मैक्सिमम होगा डेल फाई की डायरेक्शन में, डायरेक्शनल डेरिवेटिव फाइव का, फाई का इन पॉइंट से, ठीक है। और मैक्सिमम मैग्नीट्यूड हमने फाइंड कर लिया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं अगले मॉड्यूल्स को कवर करूँगा। अब इंशाल्लाह अब मैं थोड़े से स्पीड अपनी बढ़ा लूँगा और मॉड्यूल्स वगैरह ज़्यादा करवाऊँगा, क्योंकि आप लोगों को बेसिक सब पता चल गई होंगी, तो इसलिए।